हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका adani group की। और कल ये अपडेट आई थी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है, और ये पत्रकारों की जो है अपडेट है, मतलब कि तो इस हेडलाइन को भी आप देख सकते हैं। देखिए शेयर के ऊपर इसका जो है इस खबर का असर पड़े या ना पड़े, adani group के शेयर के ऊपर मतलब कि असर पड़े या ना पड़े, लेकिन ये खबर को, इस रिपोर्ट को आप जो है पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, क्योंकि जो है एक तो ये सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी एक अपडेट है और adani group से, तो पूरी रिपोर्ट ज़रूर देखिए, छोटा सा वीडियो है और और भी कई वीडियोस आने वाले हैं जो है वो भी आप ज़रूर देखें, हमारे दूसरे वीडियोस भी। तो पहले तो ये हेडलाइन देख लें कि सुप्रीम कोर्ट ने adani समूह के खिलाफ रिपोर्ट करने वाले एफटी समूह के दो पत्रकारों की गिरफ्तारी पर लगाई रोक। और ये कल देर शाम को ये रिपोर्ट आई थी। और हिंदी भाषा का चयन करते हैं ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए ये। और आप हमारा जो है दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखा करें। कुछ शेयर जो होते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए भी अच्छे रह सकते हैं, जैसे कि ये मार्क्स एंड फार्मा एक साल पहले जो है इसके ऊपर हमने अपडेट शेयर किया था, ये स्टॉक फोर्टी एट रुपीज़ के ऊपर था, ये आप इसका प्राइस देख सकते हैं। साथ ही साथ ये दूसरा शेयर भी आप देख सकते हैं ट्रांसफॉर्मर्स एंड रेक्टिफायर्स, ये सेवेंटी वन रुपीज़ के ऊपर था, नाइन नौ महीने पहले की बात है, अभी इसका प्राइस आप देख सकते हैं। साथ ही साथ ये मार्क्स एंड फार्मा गुरुवार को भी हमने शेयर किया था, ये आप देख सकते हैं एक सौ चौबीस रुपये के आसपास। और कल ही इसके ऊपर जो है ओपन होने के बाद भी जो है ये पाँच परसेंट के आसपास की तेज़ी इसके अंदर रही थी। साथ ही साथ वो ट्रांसपोर्ट और ट्रांसफॉर्मर्स एंड रेक्टिफायर्स का शेयर जो है इसका फिफ्टी टू वीक हाई अगर देखें तो एक सौ नवासी रुपये के आसपास था। तो ऐसे ही जानकारी के लिए, मतलब कि दो गुने से भी दोनों ही शेयर जो है ज़्यादा हो गए थे एक साल के अंदर अंदर। तो ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया। देखिए कुछ शेयर के अंदर जो है तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देरी भी होती है, तो थोड़ा सा वक्त लगता है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है। देखिए लेकिन आप दूसरे हमारे वीडियोस और हमारी कम्युनिटी पोस्ट और शॉर्ट वीडियोस और लॉन्ग वीडियोस आप देखा ज़रूर करें, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। बाकी ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस रिपोर्ट में क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात पुलिस द्वारा जारी किए गए जारी समन के खिलाफ दायर या, याचिका पर सुनवाई के बाद दो पत्रकारों की गिरफ्तारी पर फिलहाल रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस ने आ, कहा कि पत्रकारों के खिलाफ कोई बड़ी कार्यवाही न की जाए, साथ ही पत्रकारों को पुलिस जांच में सहयोग करने के लिए जो है निर्देश दिए हैं। वकील सोनाक्षी मल्हान द्वारा दायर याचिका में गुजरात पुलिस अपराध शाखा को प्रतिवादी बनाया गया था। इस पर न्यायाधीश बी आर गवई और प्रशांत कुमार मिश्रा की पीठ ने सुनवाई की। उन्होंने पत्रकारों को की गिरफ्तारी पर अंतरिम सुरक्षा प्रदान करने और एक नवंबर को होने वाली अगली सुनवाई तक उनके खिलाफ कोई दंडात्मक कार्रवाई न करने का आदेश दिया है। एक नवंबर तो एक्चुअली जो है हो चुकी है और आज जो है है कि ये पहले की अपडेट हो या तो थोड़ी सी कुछ मतलब कि प्रिंटिंग मिस्टेक हो, लेकिन ये आप रिपोर्ट आप देख सकते हैं। आगे देखें कि गुजरात पुलिस ने फाइनेंशियल टाइम्स के दोनों पत्रकारों, कौन से पत्रकार है तो फाइनेंशियल टाइम्स के दोनों पत्रकारों बेंजामिन निकोलस ब्रुक पार्किन और क्लोए नीना कॉर्निश को एक निवेशक की शिकायत के बाद प्रारंभिक जांच के लिए बुलाया था। यह शिकायत अगस्त महीने में फाइनेंशियल टाइम्स द्वारा ओ और गार्जियन के सहयोग से अदाणी समूह के खिलाफ प्रकाशित रिपोर्ट के संबंध में थी। लाइव लॉ के अनुसार दोनों पत्रकारों का प्रतिनिधित्व कर रहे वरिष्ठ अधि अधिवक्ता सिद्धार्थ अग्रवाल ने पीठ को बताया कि याचिकाकर्ता वे पत्रकार नहीं हैं जिन्होंने संबंधित रिपोर्ट लिखी थी। वकील ने यह भी दावा किया कि पत्रकारों को अभी अभी तक एफआईआर की प्रति भी नहीं मिली है। और आगे देखें तो कि क्लोए फाइनेंशियल टाइम्स की मुंबई में से संवाददाता है, जबकि बेंजामिन दिल्ली से रिपोर्ट करते हैं। मालूम हो कि अदाणी पर फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट डैन मैक्रम और जॉन रीड ने की थी। इससे पहले अक्टूबर में ओसीसीआरपी के सा, साथी पत्रकार रवि नायर और आनंद मंगलानी को अहमदाबाद अपराध शाखा से नोटिस मिला था, जिसमें उन्हें प्रारंभिक जांच के लिए उपस्थित होने वाले होने के लिए कहा गया था। इसके बाद पत्रकारों ने नोटिस को चुनौती देते हुए याचिका एक दायर की थी। और आगे देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछले हफ्ते नायर और मंगलानी को गुजरात पुलिस द्वारा गिरफ्तारी से अंतरिम राहत दी थी। इसके बारे में भी हमने अपडेट लाया था, आप चाहे तो हमारे रेगुलर जो व्यूअर्स हैं उनको तो पता ही होगा। तो अदाणी से जुड़ी सबसे पहले तो आपको कहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अदाणी ग्रुप से जुड़ी छोटी से बड़ी जो अपडेट आती है उसको हम शेयर करते हैं। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अभी आगे देखते हैं कि कोर्ट ने गुजरात सरकार को जवाब देने के लिए दो हफ्ते का समय दिया था। बुधवार को ओसीसीआरपी वेबसाइट पर प्रकाशित एक लेख में कहा गया है कि अदालत दिसंबर में मामले की फिर से सुनवाई कर सकती है। ओसीसीआरपी लेख में यह भी कहा गया है कि अदाणी के खिलाफ रिपोर्ट करने वाले पत्रकार को पत्रकारों को राज्य की ओर से निशाना बनाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक पिछले महीने ओसीसीआरपी के सा, साथी पत्रकार रवि नायर और आनंद मंगलानी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गृह राज्य गुजरात के में अहमदाबाद पुलिस की अपराध शाखा ने एक व्यक्ति की शिकायत के आधार पर प्रारंभिक जांच में पूछताछ के लिए व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होने के लिए बुलाया था। और आगे देखें कि उल्लेखनीय है कि अमेरिका स्थित निवेश अनुसंधान फर्म हिंडनबर्ग द्वारा जारी एक रिपोर्ट प्रकाशित करने के लगभग सात महीने बाद अगस्त में ओसीसीआरपी की रिपोर्ट प्रकाशित हुई। इसमें आरोप लगाया गया कि अदाणी समूह स्टॉक के हेरफेर और धोखाधड़ी में शामिल था। इस बीच फाइनेंशियल टाइम्स के प्रवक्ता ने न्यूज़ लॉन्ड्री को बताया कि हमारी रिपोर्टिंग सटीक और सावधानीपूर्वक तैयार की गई है, हम अपने पत्रकारों की रिपोर्टिंग पर कायम है। तो ये एक जो है रिपोर्ट ये एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट थी जो कि कल जो है आई थी, तो सोचा कि आपके साथ शेयर करें क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट और अदाणी से मतलब कि दोनों ही के ऊपर मतलब कि अपडेट है। वैसे मुझे नहीं लगता कि इसका जो है शेयर के ऊपर ज़्यादा असर पड़ सकता है, अगर और शेयर के ऊपर असर पड़ता है या नहीं वो देखने लायक बात है। बाकी ये छोटी सी अपडेट है जो कि आपके साथ शेयर की। आगे भी जो है कुछ मतलब कि अच्छे अच्छे वीडियोस आएंगे तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा, और अदाणी के ऊपर कुछ नई अपडेट आएगी तो वो भी हम शेयर करेंगे इन दो, दो दिनों के अंदर, वीकेंड के अंदर। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.